हेलो क्लास नाइन्थ, आज हम Chapter नंबर 8 क्वाड्रिलेटरल की Exercise 8.1 का Question no. 7 करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको Question no. 6 कराया था। Question no. 7 में आपको क्या गिवन है? A B C D is a rhombus so that diagonal A C bisects angle A as well as angle C and diagonal B D bisects angle B as well as angle D. तो आपको क्या गिवन है? ए बी सी डी एक रोम्बस गिवन है, ठीक है। सपोज करो ये ए बी सी डी, ये एक रोम्बस आपको गिवन है। गिवन में क्या है? A B C D is a rhombus. A B C D एक रोम्बस गिवन है आपको। आपको शो करना है कि जो डायगोनल है ए सी, ए सी मतलब ये वाला डायगोनल, ठीक है, ये डायगोनल एंगल ए और एंगल सी, एंगल ए और एंगल सी मतलब कि ये चार एंगल बन गए यहाँ पर, एंगल 1 2 3 एंड 4, ठीक है, ये चार एंगल है। आपको ये शो करना है टू प्रूव, टू प्रूव में क्या करना है आपको, एंगल 1 जो है एंगल 2 के इक्वल है, एंगल 3 आपका एंगल 4 के इक्वल है, ये आपको शो करना है। अगर 1 और 2 इक्वल होंगे तो एंगल ए जो है वो बाइसेक्ट हो जाएगा ए सी की वजह से, ठीक है। सेम ऐसे अगर एंगल 3 और एंगल 4 इक्वल हो जाएंगे तो एंगल सी भी बाइसेक्ट प्रूव हो जाएगा। तो इसका प्रूफ देखो। अब प्रूफ के लिए एक चीज़ देखो, आपको ए बी सी डी एक रोम्बस गिवन है, ठीक है, तो इसका मतलब A B C D, because A B C D is a rhombus, so A B is equal to C B. A B और सी बी इक्वल होंगी दोनों साइड्स, ये साइड्स और ये दोनों साइड आपस में इक्वल होंगी। तो इसका मतलब क्या लिखोगे आप, in triangle A B C, in triangle A B C, A B और बी सी इक्वल है, तो इसका मतलब एंगल 2 और एंगल 4 भी आपस में इक्वल होंगे। Angle 2 is equal to angle 4। Reason इसका आप क्या दोगे, angle opposite to angles opposite to equal sides are equal, angle opposite to equal sides are equal, क्योंकि ये दोनों साइड्स इक्वल है ना, तो इनके अपोजिट जो एंगल होंगे वो भी इक्वल होंगे, ठीक है। एंगल 2 और एंगल 4 इक्वल हो गए यहाँ से। अब एक चीज देखो, आगे क्या लिखोगे आप, angle 2 is equal to angle 3, angle 2 is equal to angle 3, ठीक है, angle 2 is equal to angle 3। Reason क्या लिखोगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। क्यों? क्योंकि ए बी जो लाइन है वो पैरेलल है सी डी के, ए बी जो लाइन है वो सी डी के पैरेलल है, तो एंगल 2 और एंगल 3 क्या होंगे, इक्वल होंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है। और इसी हिसाब से angle 1 is equal to angle 4, same reason, ठीक है। एंगल 1 एंगल 4 के इक्वल होगा। इसका रीजन आप क्या दोगे कि A D is parallel to A D is parallel to B C. A D जो लाइन है वो बी सी के पैरेलल होगी क्योंकि ये रोम्बस है, ठीक है। अब एक चीज देखो आप, एंगल 2 एंगल 4 के इक्वल है, एंगल 2 एंगल 4 के इक्वल है और एंगल 2 एंगल 3 के भी इक्वल है, ठीक है। क्या हो गया ये, इक्वेशन नंबर 2, इक्वेशन नंबर 3 और इक्वेशन नंबर 1। देखो क्या लिख देना है यहां से, फ्रॉम इक्वेशन 1, 2 एंड 3। क्या 1 में क्या है, देखो एंगल 2 और एंगल 4 इक्वल है, एंगल 2 और एंगल 4 इक्वल है, और 2 में क्या है, एंगल 2 और एंगल 3 इक्वल है, तो 2 जो है वो 4 के भी इक्वल है, 3 के भी इक्वल है। इसका मतलब क्या होगा कि angle 3 is equal to angle 4, ठीक है। उसके बाद आपका एंगल 4 एंगल 1 के भी इक्वल है और एंगल 4 एंगल 2 के भी इक्वल है, एंगल 4 एंगल 2 के भी इक्वल है और एंगल 4 एंगल 1 के भी इक्वल है, तो इसका मतलब ये दोनों भी equal, angle 1 is equal to angle 2, ठीक है। मीन्स यहां से क्या लिख दोगे, यहां लिख दो आप, so A C bisects the angle A and angle C both, ठीक है। Similarly, similarly we can prove, we can prove that BD bisects angle B and angle D both, ठीक है। तो ये था solution of question number 7 of exercise 8.1। इस क्वेश्चन में अब आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। Okay, thank you.